नमस्कार आप देख रहे हैं हर्याना न्यूज एक्स्प्रेस और मैं हूँ आपके साथ छवी आईए रुख करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की और अर्की उपमंडल के बख डोन गाव में आजादी के अमरत महसफ के अपलक्ष में रेक्ट्रो सोसाइटी सब यूनिट अर्की की और से वन महसफ का आज़न किया गया इसमें मुख्याले अर्की के सभी विभागों के करमचारियों ने भाग लेकर विबिन प्रजातियों के पौधे लगाए ये कारिक्रम उपमंडल अधिकारी अर्की केशव राम के अध्थक्ष्टा में आज़ित किया गया वन महसफ की जानकारी देते हुए वो मंडल अधिकारी अर्की केशव राम ने कहा कि सभी को पौधर उपन करना चाहिए और वनों को सुरक्षित रखना सभी कदाइट वहें उन्होंने कहा कि पौधर उपन से पर्यावरन स्वच रहता है उन्होंने बताया कि आज एक हजार पौधे लगाये गए हैं इसमें स्कूली बच्चे, युवक मंडल, महिला मंडल की महिलाएं ग्रामीन और अर्की के सभी वभगुर्द करनचारियों ने भाग लेकर पौधर उपन किया उन्होंने का कि ऐसे कारेक्टरम होने जरूरी है ताकि हमारी युवा पीड़ी को पर्यावरन की जानकारी मिल सके अर्की से हमारी समबार्दाता शेहनास की रिपोर्ट रेट क्रॉस सोसाइटी अर्की के तहट आज राज्येपाल जी हमारी ओनरेबल राज्येपाल महामहीम राज्येपाल हिमाचर प्रदेश के आदेशा नुसार हम यहां पर वन बहुत सब बना रहे हैं जिसमें की हजारों पौदे लगाए जाएंगे यह हम प्राइमरी स्कूल बप्रोण के साथ जंगल में कर रहे हैं और इसमें हमारे सब डिविजन के सभी लोग हैं सरकारी, अधिकारी, करमचारी और आम जंता, पंचायत के लोग, आसपास के लोग, एनसेस, एनसीसी के, महिला मंडल, नहरू योवा किंडर के लोग और इसके अतरिक्त सारे ही डिपार्टमेंट, फॉरस्ट डिपार्टमेंट, रेवन्यू डिपार्टमेंट, और कृशी विभाग, उद्योग विभाग, पंचायती राज विभाग, सभी का सहयोग मिल रहे हैं और सभी लोग यहां हजारों की संखे में पौधे लगा रहे हैं, और हमें विश्वास है कि इससे हम अपने पर्यावरन को अच्छा बनाएंगे. यह जो प्लाटेशन के लिए हम खड़ा करते हैं, इसकी थोड़ी सी बारेकिया आपको पता देता हूं, कि इसमें हम थोड़ी सी स्लोप देते हैं, इसकी वजाए यह है, ताकि ऊपर से पाणी आता है, उसको कैश्मिक मिल सके, और जो न्यूट्रेंट और मैनियोर आती है, उस हमारे फेस्बूक पेज को लाइक, फॉलो और शेयर करें, साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और ताजा खबरों के लिए बैल आइकॉन को दबाना न भूलें